आज की वीडियो में हम समझेंगे जो विश्व भारती की रिक्रूटमेंट आई है 709 पोस्ट के लिए चाहे वो UDC की हो, LDC की हो, MTS की स्टेनोग्राफर की हो और जो ये सब हैं इसेंशल एजुकेशनल कॉलिफिकेशन उसमें कितरे माक्स का क्या पुछा जाएगा जी हाँ, क्या वो पेपर जो होगा ऑनलाइन होगा और क्या होगा स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, कितरे माक्स का कौन सा सब्जेक्ट आएगा ये सब हम आज की वीडियो में जानेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और अगर आपको वीडियो इंफर्मेटिव लगे, तो प्लीज लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसे इंफर्मेटिव कंटेंट के लिए अब ये है official scheme of examination जो की NTA के दौरा release किया गया है जिसमें बता है scheme of examination for direct recruitment to administrative slash non-teaching library cadre post इसमें बताया है the following shall be the scheme of examination for written test and paper to skill test होगा interview होगा और जहां जहां interview होगा उस पे मैं अभी आपको बता दूगा कि कौन-कौन सी post पे interview होगा है लेकिन अभी के लिए paper one अगर मैं बात करूं तो आपका general awareness आएगा 30 question आएगे जिसमें 60 marks का reasoning ability आएगी आपके 35 question होगे 70 marks का mathematical ability आएगा 35 question होगे 70 marks का और गाइस एक और चीज़ ये सबसे important ध्यान देने वाली बात है कि test of language होगा English और Hindi I repeat और मतलब क्या होता है हिंदी में या दोनों में से कोई एक language का test होगा चाहे आप English चूस करें चाहे आप Hindi चूस करें तो 30 question होगे जिसमें 60 marks का होगा और वहीं computer awareness होगा आपका 20 question होगे 40 marks का और duration कितना होगा आपका 2 hours होगा तो total number of questions कितने हैं total number of questions है 150 जिसमें से 300 marks का है और 2 hours में आपको attempt करना होगा ठीक है और उसके बाद PWD candidates को आपको extra time मिलेगा अगर syllabus की बात की जाए आप अपने screen पे देख पा रहे होंगे screen पे कि आपका current affairs भी हाएगा और बाकी जो आपका आर्ट एन कल्चर पॉलिटी एन कॉंस्टिटूशन जियोग्रफी एकनॉमिक्स जेनरल पॉलिटी साइंस एन सांटिफिक रिशर्च नैशनल और इंटरनाशनल और इंस्टिटूशन रिजनिंग अबिलेटी यह सब तो आएगा ही तो ठीक है फिर उसके बाद रिजनिंग अबिलेटी की मैं बात करूं तो आपका वही जो एससी का स्लेबत होता है उसकी अकॉर्डिंग आपका रिजनिंग का टेस्ट होगा और मैथेमेटिकल अबिलेटी में जहां तक मैं देख पारहों स्क्रीन पे आपका हिंदी और इंग्लिश में आप देखी पारहोंगे अपने स्क्रीन पे आपका वोकाबलरी ग्रामर संटेंस ट्रक्टर सिननम अंटेनिम एंट्स करेक्ट उसेज एक्सेक्टर वुट भी टेस्टेड तो अगर अगर मोटा मोटा समझा जाए आपका स्लेबत भी इसमें बस है इसमें भी विश्व भारती के पेपर में अब ही जो बेसिक अप्लिकेशन आफ कंप्यूटर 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 हाडवेर और सॉफ्टवेर यह सब चीज़ें आएंगी नेक्स्ट अगर मैं बात करूं पेपर टू की अब पेपर टू जो मैं अभी आपको असिस्टेंट रजिस्टार सेक्शन आफिसर आपका असिस्टेंट रजिस्टार सॉरी असिस्टेंट एंड सीनियर असिस्टेंट सीनियर सिस्टम एनिलिस्ट का होगा और उसके बाद सिस्टम प्रोग्रामर का होगा असिस्टेंट सिविल इंजिनियर जूनियर इंजिनियर सिविल असिस्टेंट इंजिनियर इलेक्ट्रिकल जुनियर इंजिनियर इलेक्ट्रिकल सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट टेक्निकल असिस्टेंट पर प्रोफेशनल असिस्टेंट सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट लाइबरी असिस्टेंट और उसके बाद अगर मैं आगे बात करूं तो लाइबरेरी अटेंडेंट तो गाइज यह टोटल 16 पोस्ट हैं जिनका पेपर टू होगा जी हाँ पेपर टू इन सिर्फ 16 पोस्ट का होगा बाकी सब का जो रेस्ट पोस्ट हैं उनका सिर्फ पेपर वन होगा और इन पोस्ट के लिए इनको जो 16 पोस्ट अपन इंग्लिश 50 मिनिट्स इन इंग्लिश होगी और टाइट रांस्क्रिप्शन टाइम परस्टनल असिस्टेंट के लिए आप देखी रहे हूंगे अपने स्क्रीन पर और स्टेनोग्राफर के लिए जो अभी तक मैं देख पा रहा हूं वह भी है 35 वर्ड पर मिनिट और इसमें मिस्टेक्स कितनी अलाउड है आपकी अभी तक इसमें क्लियर कट नहीं लिखा है बट अगर वहीं मैं बात करूं लाइबरी असिस्टेंट की तो 30 वर्ड पर मिनिट हैं इंग्लिश में ठीक है तो यह बात होगी नेक्स्ट है आपका प्रैक्टिकल और ट्रेड टेस्ट प्रैक्टिकल और ट्रेड टेस्ट आपका सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट टेक्निकल असिस्टेंट लेबरेटरी असिस्टेंट लेबरेटरी टेंडेंट इन सबका आपका ट्रेड टेस्ट होगा और बाकी का जो उपर की चार है इस वा पेपर टू जो शोला पोस्ट मैंने अभी आप से डिस्कस की हैं सिर्फ उन्हीं का होगा और ट्रेड टेस्ट जो मैंने आप से डिस्कस किया इन चार या पांच पोश्ट का ट्रेड टेस्ट होगा ठीक है फिर उसके बाद आपका ये सब जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आपका the caution paper will be bilingual English और Hindi except part 4 मतलब जो language test होगा अगर आपने English चूज किया होगा तो English में होगा Hindi होगा अगर आपने Hindi में चूज किया होगा तो ठीक है फिर उसके बाद next आपका ये आपका कुछ essential qualification वो बता है कि इतने mark score करना जरूरी ह और उसके बाद negative marking भी है जी हाँ negative marking है आपकी one by fourth mark allocated per question one by fourth कितना होता है जैसे आप देखी रहे हैं दो mark का एक कोशन है तो दो mark का one by fourth होता है आपका 0.5 marks जी हाँ 0.5 marks की आपकी negative marking होगी फिर अब और मैं और कुछ आपसे discuss करूं कि क्या है ये देखिए जिन लोगों का आपक personality या फिर interview है उनके लिए 70% तो paper one से उनको score करना होगा और paper two से आपका उनको paper two sorry ने interview से उनको 30% marks की weightage होगी ठीक है तो ये आप से मैंने discuss कर लिए scheme of examination जो की आपका विश्व भारती university में जो vacancies हाई या उसके लिए था तो guys अगर आपको ये video informative लगा हो या आप चाहते हैं क कि ऐसा ही content मैं आपके लिए regular basis पर produce करूं तो please इस video को like करना और subscribe जरूर कर लेना हर बार update पाने के लिए मेरे channel के थूँ